जम्मू से हैं सुरुम्चंद हमारे साथ स्वागत हैं आपका हालो नमस्कार बताईए तो अभी हो गया को दस मतार निमने लेटे विए उसको तो अभी थोड़ा मेरे को राम है अराम है आपको फाइजा हुआ थोड़ा ठीक है तो अब आपका सवाल क्या है सवाल कीए कि उसको दो टाइम ही खाना गा तीन ही खासरता हुआ नहीं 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 दो इटाइम कहा है भाई देखो ये गौनसिया आपको असके लिए मिल गया फाइदा शुरू हो गया लेकिन इसमें हम जल्दी नहीं कर सकते इतना बताया इतना ही खाएं और दो ही टाइम खाएं प्लीज देखिए आपको जल्दी फाइदा चाहिए तो ऐलो पैथ है आप साथ में ले सकते हैं लेकिन ये रोज आना जरा सा फाइदा करेगा आपको दिकत तो हो रही होगी कि ये दीरे दीरे फाइदा कर रहा है लेकिन ये आप सुरक्षित बहुत हैं ये नुकसान नहीं देता जितना मैंने बताया जितना आप खा रहे हैं ये नुकसान नहीं देता एक तो ये ना इसक ये खतम होते होते आपके रोग से मुक्ती मिलना मुम्किन है तो बिलकुल आपके रोग से मुक्ती आपको तभी मिलेगी जब आप नुस्के अपना लेंगे दर्श को बिलकुल आप ये बात समझे कि जब आप कोई भी नुस्का अपनाते हैं और आपको अराम मिलने लगता है यानि कि कुछ-कुछ परसेंट आपको अराम मिलता है तो समझ जाईए कि अब आने वाले समय में आप लोग मुक्त होने वाले हैं लेकिन धेरे रखिए तब ही आप लोगों को अराम मिल सकता है बाकि जुन कॉलर्स का कॉल अभी कारेक्र में नहीं लग पाता है वो हमारे help line न कि वारे में पूछने रखिना उनके हर जॉइंट मदर्द होता है कंडे का घुचना का कहनियों में तो ना वो लगवग दो साल हो गया आपके मुम्मे के उम्र क्या है पैटालीट वर्स ठीक है जब बटा हम इसी लिए यहां बैठे हुए हैं कि जो लोग बहुत दिन से बी बात लिख लीजे और मम्मी बैठी है तो वो भी सुन लेंगे लेकिन आप लिख लीजे तब ही आपको अच्छा लगएगा इलाज करने में देखिए अलसी आप नहीं तो आपकी मम्मी जानती होंगी अलसी एक तिलहन मैंसे एक चीज है जो बहुत आसानी से मिल जाती है बह सो चार सो पांच सो ग्राम जितना भी आप ले सके इसको हलका सा भून के पाउडर बना के रख लें एक डबे में और एक आता है गाउन सियाह ज़े देखो मैं खबरदार कर रहा हूं कि ये नकली बहुत मिलता है असली लेना आपकी जिम्मेदारी है नकली लिया तो मैं जिम लेकि असली लेना ज़रूरी है पंद्रह सोला रुपे रोज का इलाज है एक गिराम खाना है रोज़ाना देखिए एक गिराम पंद्रह ये सोला रुपे में आ जाता है अगर महंगा भी हो तो इसको पीस लीजे ये रो मैटेरियल है कच्ची कच्ची दवा है गौन है काला क चुटकी इसमें ये गौन सियाह मिलाना है ये चुटकी है ना ऐसा अदा गिराम तकरीमन मिलाना है और ये मम्मी को दो टाइम खाने के पश्चाद पानी से या बगर चेर्बी के दूसरे दिया करें और मुम्किन हो तो ये ऐसा कुरसी वाला बात्रूम का उनको लिए इन्त इन्जाम करें नहीं तो वह बहुत दिन में ठीक होंगी पांच्छे महीने इलाज करें आपको फाइदा होना मुम्किन है अगले कॉलर हैं बात कर लेते हैं राजू है स्वागत है आपका नमस्कार बताइए मैं इंडॉर पर बात कर रहा हूं हां मैं गोर्मेंट कंपनी में क्लास्वन ओफसर हूं मैं आपका रोज प्रोग्राम दिखना और इंडॉर इंपरेस्ट और मैंने आपके हलप लाइन नमबर बात करके वहां से मेरा प्रॉब्लम बताया भी था पर मैं हकीम साहब से बात करके उन्हें बताना चाहता था कि हखीम साहब मेरे को गया डाइब कितना है तो मेरा लोवर और मेरा फॉट ड्रॉप हो गया है दोनों पैरों का तो मतलब मेरे को चलने में भी प्रॉब्लम होती है मैं सीडियां पकड़के चल सकता हूं पर अपने आप सीडी नहीं चल सकता हूं तो मेरे को सबसे बड़ी प्रॉब्लम बस फॉट ड्रॉप की है जो मैं चाहता हूँ यो कैसे डीग होई ही जरूर आपको फाइदा मुमकिन है देखिए आप एक समझदार और जिम्मेदार इंसान है और ये जो आप दवा लेते हैं वो भी लेते रहें आपको लेना है गौन सियाह काला गौन ये काला गौन अगर असली मिल जाता है तो आधा ग्राम सुबा आधा ग्राम शाम लीजे आप इसे लीजिसे अभी आप फॉल सुन रहे थे एक साब करें थे जल्दी से फायदा हो जाए तो तीन ग्राम तीन बार खाले तो ऐसा नहीं करें ये कुद्रती है ये चीज़ के इसकी एक मिधदार है कब खाना है कितना खाना है किस चीज़ से खाना है इसी को हिकमत कहते है तो आधा आधा ग्राम गॉन आप असली लेना जरूरी है नकली भी बहुत मिलने लगा है नाश्ते के बाद और रात तो खाने के बाद बस आधा आधा ग्राम खाएं और भगवान से खूब मदद मा है मैं भी दूआ करूँगा कि आपको फायदा हो जाए और डायविटीज और प्रेट पेशर के लिए एक आता है जैतून का सिर्का चाहें तो वो भी शुरू करें दो बार नहीं तो एक बार तो जरूर ले रात को सोते समय पानी में मिलाकर तीन चंबच आप सवस्ते जिन्दगी गुजार सकते हैं डायविटीज को मकमल फायदा तो होता नहीं लेकिन डायविटीज से होने वाले नुखसा निजात भी मिल सकती अगर आप पांच साथ महीने लगातार इसको इसको इस्तमाल करें मुझे बड़ा अच्छा लगएगा कि आपको फायदा हो जाए और आप फोन करके हमें बताएं तो हम एक सिम्मेदार और समझदार लोगों से बहुत ज़्यादा इंप्रेस होते हैं ज अब गया नहीं दो लेकिन वहां से अच्छे लोगों के फोन आते हैं जी तो बिलकुल आप ने जिस तरीके से हमारे उपर विश्वास दिखाया है तो हम चाहेंगे कि आप जल से जल यह नुस्की अपना लीजएगा और रौ माटीरियल आप असली ही लीजएगा क्योंकि मा मार्केट में उपलब्ध हैं जो की बिलकुल नकली है तो इन सारी चीजों से बस आपको बचना है कोई भी रौ माटीरियल आप मंगवाना चाहते हैं तो हकीम सहाब की कंपनी से आप मंगवा सकते हैं बात नेक्स्ट कॉलर से उत्राखंट से हमारे साथ हैं स्वागत है आप जी नमस्कार तेज वाज में बात कीजिए नमस्कार जैहिन सेर बताईए क्या सेवा अज़र दिखिये भाई ये सुनपन डाइपटीस की वज़े से नहीं है मेरे अनुभाव के अनुसार ये तो नसे कमर में हमारे डिस्ट में दवी रिती हैं उससे सुन होते हैं सुन भी होते हैं दर्द भी होता है खिचाव भी होता है और जलन भी होती है ऴह चार कैसा बी है नासे बहुंदबने से होती है fakoot इसके लीए दुए लिए भर गॉन सेयह लेजे अगर असली आप ले सकते अधागिरम सुबह अधागिरम शाम नाशते और खाने के पस्चात खाया करें और वेस्टरन ट्रालिट का यूज़ करें ये कुर्सी वाला जो शोचाले होता इसका यूज़ करना जरूरी है ऐसे बरीज के लिए और डायबटीस के लिए जो दवा कहते हैं खाते रहें उसके साथ में आप अगर जैतून का सिर्का लेते है तो यह आपके लिए बहुत मुफीद है, यह आपके जीवन भर मदद करता है और वो नुख्सानाद जो दवाओं से पहुंचते हैं, डायबटीज से पहुंचते हैं, उनको रोक लेता है और डाइप्टीज में भी बहुत कंट्रोल करता है दवा वो भी लिए जो डॉक्टर ने दी हुई है और करब पानी पांच बार की पिया करिए और अगर आप सेहत मन हैं चल सकते हैं तो धूप में चला करें और नहीं चल सकते तो धूप में बैठ जाये करें एक घंटा और आ वारबंकी से हैं इंदर तिवारी जी स्वागत है आपकाा हालो मैं चल नहीं हो घी बताइए सवाल कर लीजिए ऑं आ हं सवाल करिए हमारे ब्रैंड हैंड हैंड है तो हम वह जो ज़ाने वाला काम बताते हैं तो हम करते तो ज्यादा दर्ध होने लगता है मेरा पीछ के लिए दर्ध होता तो हम आप बताई इसलिया करें कि ना करें ठीक अज़े देखिए ब्रैन हेम्रेज के लिए एक्सरसाइज नहीं है ये उन लोगों के लिए जिनके दर्द होता है सर में या मोंडों में या सर्वाइकल जिनको है उनके लिए है ब्रैन हेम्रेज वाले तो जैतून का सिर्का पिया करें तीन चम्मच दिन में खाने के बाद ती जी अगले कॉलर है बुलन शेहर से देवेंदर जी स्वागत है आपका हालो नमस्कार मेडम जी नमस्कार जी मेडम इस प्रोब्लम की जी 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 धात जाती है इसके लिए काव कितनी आयू है आपकी टेटिश्वर्ट ठीक है जी अदिके आप लीजे धनिया आमला सुकावा धनिया सुकावा आमला और आपको लेना है आपको लेना है इसवोल की भूसी और गौन मौरिंगा सफेद ये चार चीजे सो सो ग्राम खरीद कर पॉडर बनाएं और आदा चम्मश सुबा आदा चम्मश शाम दूद में या पानी में मिला कर खाएं तो आपको फाइदा होना मुम्किन है जी तो फाइदा आपको तब ह होगा जब आप इन बातों को फॉलो करेंगे जो हकीम साथ ने आपको बताएं हैं और वैसे ही नुस्के आप बनाएंगे जैसे कि आपको बताएं कोई अधिक जानकरी प्राप करना चाहते हैं को रिकर ना चाहते हैं हैं यहां पर आपकी बात होती है हमारे एक्सपर्ट आपका हेलो हांजी हांजी मैंने हाकीम साथ नुक्षा बताया था नुक्षा बताया था था ताभ चौंथ और जीरा अज्वाएन और आमला और कलोंजी का नमक गास के लिए यही कुछी बनाना है जो तो ग्राम हां इनको 1.500 ग्राम लीजे और इनका पॉडर बना लीजे और 1.500 ग्राम जैतून का नमक असली लें इसमें मिलाकर आप एक चम्मच सुबा एक चम्मच शाम खाया करें खाने से पहले भी खा सकते हैं छोटा चाय का चम्मच जिसे टी स्पून कहते हैं और रात को सोते सुब्सक्राइब करें आपको देखिए ये रोग आपका जा सकता है अगर आप मेरी बात गोर से सुनें देखिए ऐसे बैठना है आपको और ये ये एक्सरसाइज करनी है आपको तीन मिलिट और ऐसे पूरी तरह मोड़ा इसे देखिए यहां तक आ जाती है ये ठोड़ी हमारी तो ये भी तीन मिनट करें और ये च्छै मिनट करें और अपने बैठ पर ऐसे सीधे लेट जाएं मिल्कु ऐसे सीधे और ये गर्दल लटका ले नीचे ऐसे नीचे और ये शरीर आपका ऐसे उपर रहा है और ये गर्दल नीचे को लटका लेट से नीचे को ऐसा आप पांच पांच मिनट करके पांच बार लेटें अगर ये आप दस दिल लगातार करते हैं तो आपका ये बगेर दवा के ठीक होना मुम्किन है.